So hello and welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और बार मेरे चैनल पे। दोस्तों दो बहुत बड़ी अपडेट मेरे पास आई है, तो जल्द से जल्द वीडियो को शुरू करते हैं और हाँ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो दोस्तों सबसे पहले जो बड़ी खबर आ रही है वो है oh My God 2 के बारे में। जी हाँ, oh my God 2 theatrical release नहीं हो पाएगी। ऐसी मतलब बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ है कि इतना बड़ा सुपरस्टार और इतनी बड़ी मूवी जिसका पहला पार्ट इतना बड़ा ह्यूज सक्सेस था, उसका सेकंड फ्रेंचाइजी मतलब थिएट्रिकल रिलीज़ नहीं कर पाएगी, क्योंकि आ, हो सकता है, मुझे नहीं पता, लेकिन आ, मेरा मानना, मतलब मैं इतना प्रेडिक्ट कर पा रहा हूँ कि जितने भी Akshay Kumar के फिल्म्स आए हैं, ठीक है, पिछले दो साल से, वो सारे के सारे फ्लॉप्स थे, सारे के सारे। ओके, सो अभी मतलब और कोई लॉस नहीं चाहते होंगे, तो इस वजह से शायद उन्होंने डिसीजन ले लिया कि इसको ओटीटी पे रिलीज़ कर देते हैं। तो अभी तो फ़िलहाल ये खबर आ रही है कि वूट पे और जियो सिनेमा पे ये अवेलेबल होगा और इस और इसको रिलीज़ किया जाएगा। फ़िलहाल अब इसका ट्रेलर, टीज़र या कुछ भी ग्लिम्स कुछ भी आ, मतलब सामने नहीं आया है। तो जब भी सामने आएगा तो ऐसा ही लगता है कि ये थिएट्रिकल रिलीज़ नहीं हो पाएगी, इसको ओटीटी पे ही रिलीज़ किया जाएगा। हो सकता है ये बाद में जाके चेंज हो जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि चेंज होगा, क्योंकि वाकई में उनकी परफॉर्मेंस, Akshay Kumar की सारी फिल्में, तमाम फिल्में जो आई है वो सारी की सारे डिज़ास्टर्स रही है। जो सेल्फी आई थी वो तो एकदम huge biggest disasters of all time रहा है। तो uh, मुझे लगता है इस चलते मतलब सारे लोगों ने ये फैसला किया है, मेकर्स ने, प्रोड्यूसर्स ने ये फैसला किया है, इसको ओटीटी पे डाल देते हैं तो लॉसेस नहीं होंगे किसी को भी, तो इस कारण। और जो दूसरा न्यूज़ आ रहा है, मैं कब से कह रहा था आप लोगों को कि jawan पोस्टपोन नहीं होगा, jawan पोस्टपोन नहीं होगा, रिलीज डेट सेकेंड जून ही रहेगा, सेकेंड जून ही रहेगा 2023, लेकिन आप कोई नहीं मान रहे थे। लेकिन फाइनली अपडेट आ चुका है कि ओरिजिनल डेट जो तय किया गया था सेकेंड जून 2023, उसी के दिन, उसी दिन ही, उसी दिन ही मूवी को रिलीज किया जाएगा। और टीजर जो है वो अभी खबर आ रही है और शायद आप लोगों को भी पता चल गया होगा कि ईद के दिन वो टीजर आ जाएगी। ईद के दिन, ईद 2023 यानी कि अप्रैल में टीजर आ जाएगी। तो टीजर में तो डेट और भी मतलब फाइनल हो ही जाएगा कि कौन सी डेट में रिलीज़ होगा, तो तब तो पता चल ही जाएगा। लेकिन ये मूवी सेकेंड जून 2023 को ही रिलीज़ हो रही है और टीजर जो है ईद के दिन आ रहा है। ओके, इससे पहले भी आ सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि ईद एक बहुत ही बड़ा आ, मतलब एक फेस्टिवल है ऑब्वियसली, सो उसी के दिन शायद टीज़र रिलीज़ करेगा। और धमाका होने वाला है भाई, धमाका होने वाला है। मतलब पठान सिर्फ एक मतलब क्या कहते हैं, ग्लिम्स था, एक टीज़र था।
पूरी पिक्चर ना jawan, मतलब jawan उससे बहुत बहुत बड़ी मतलब पिक्चर होने वाली है। स्पेशली इसका बीजीएम जो होने वाला है ना भाई, बात मान लो मेरा, मतलब बीजीएम जो खतरनाक होंगे आप, मतलब हर एक सीन में, हर एक सीन में, और बीजीएम तो शायद, अ, टीजर पे भी बहुत सारे, अ, रिवील किया जाएगा, और हर एक सीन में आपको गूजबम्स लेके आएगा, हर एक सीन में, दावे के साथ कह सकता हूँ। तो अभी तक के लिए मेरे पास यह बहुत बड़ी दो अपडेट ही थी, और, अ, जैसे ही मुझे नेक्स्ट अपडेट मिलता है फिर वीडियो लेकर आपके पास आ जाऊंगा। तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पे, देखते रहिए मेरे वीडियोस, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए रेडी।